Hello students, welcome to MGM Classes with me Sangeeta Khatkar. In this video we will study class 7 civic chapter first on equality. In this chapter we will study about equality in democracy. So let's start uh, on equality. India is a democracy. India क्या है? एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, एक लोकतांत्रिक देश है, जहाँ पर सभी को अपनी गवर्नमेंट को खुद चुनने का अधिकार है। In the class six book we looked at the key element of a democratic government. हमारी जो क्लास सिक्स की बुक थी उसमें हमने जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के की एलिमेंट होते हैं उनके बारे में स्टडी किया था। These include people's participation, the resolution of conflict. ये जो हमने की एलिमेंट स्टडी करे थे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के, उसके अंदर क्या-क्या इंक्लूड था? पीपल्स पार्टिसिपेशन की गवर्नमेंट बनाने में लोगों का जो पार्टिसिपेशन होता है उसके बारे में, जो कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, झगड़े होते हैं, विवाद होते हैं, वो होते हैं और उसके बाद उनका रिजोल्यूशन कैसे किया जाता है, एंड इक्वलिटी एंड जस्टिस, इन सब के बारे में हमने डिस्कस किया था। ठीक है, equality is a key feature of democracy. जो इक्वलिटी होती है मतलब समानता, समानता जो है वो की फीचर है, ठीक है, मेन फीचर है हमारी डेमोक्रेसी का। And influences all aspect of its functioning, और डेमोक्रेसी के जितने भी फंक्शंस होते हैं उनके सभी फंक्शंस को इन्फ्लुएंस करती है। In this chapter you will read more about equality. इस चैप्टर में हम इक्वलिटी के बारे में और अच्छे से स्टडी करेंगे। What it is, why it is important in a democracy, कि रियल में इक्वलिटी है क्या चीज, ये डेमोक्रेसी के लिए इतनी इंपॉर्टेंट क्यों होती है equality, and whether or not everyone is equal in India, और सभी इंडिया के अंदर इक्वल हैं या नहीं है। Let's begin by looking at Kanta story. तो ये हम किससे करेंगे, कांता की स्टोरी से करते हैं। ठीक है, यहाँ पर अपन को कांता की स्टोरी बताई जाती है, ठीक है, कि इलेक्शन का डे है, कांता और उसकी जो फ्रेंड है सुजाता, वो वेटिंग कर रहे हैं किसके लिए, कास्ट देयर वोट, अपना वोट डालने के लिए। ठीक है, अब वो आपस में गॉसिप कर रहे हैं कि is it an good Suja that we can all vote as equal citizen of our country, कि कितना अच्छा है ना सुजाता कि हम सब, अ, जितने दूसरे जो सिटीजन होते हैं हमारी कंट्री के वैसे ही अपन भी वोट देते। तो इवन जैन साहब is standing in the line with us. अब वहां पर कांता जो होती है ना, जैसे कि यहाँ बताया वो एक डोमेस्टिक वर्कर है और सुजाता भी कौन है, एक डोमेस्टिक वर्कर है। अब यहाँ पर गिरीश राव एक स्टूडेंट बताया है, तेजा सिंह बताया है जो एक ट्रेडर है और उसके साथ मंजीत, अ, कौर है वो टीचर है। ठीक है, वहीं उस लाइन में अलग-अलग प्रोफेशन के लोग खड़े हुए हैं। अब वहीं पर जैन साहब का डिस्कस करती है वो, ठीक है, जिनके घर वो काम करने जाती है। तो उसकी फ्रेंड बोलती है कि यस ये अच्छा होता। अभी आगे जब वो डिस्कस करती तो बोलती है आ, उनका चांस आ जाता है वोट डालने का तो बोलती है go on Kanta it's your turn now कि चलो कांता आगे चलो अब आपका नंबर आ गया है। I will vote for the candidate who has promised to bring pipe water to our area. तो आगे जाकर कांता क्या सोचती है कि I will vote for the candidate, मैं उसी कैंडिडेट को अपना वोट दूँगी जो कि प्रॉमिस करके गए थे मेरे एरिया में वाटर की पाइपलाइन लगवाने का। मतलब वहाँ पर वाटर प्रॉब्लम होती थी, वाटर सेक्रेसिटी थी या जो भी था वहाँ पे पानी की प्रॉब्लम होती थी, तो वो बोलती कि मैं उसी पर्सन को दूँगी। अभी वो आगे लाइन में बहुत सारे पर्सन का दिखा रखे हैं कि बहुत सारे लोग लाइन में खड़े थे जिनके अलग अलग प्रोफेशन था, कोई मीडिया पर्सन है, कोई इंडस्ट्रियलिस्ट है, गवर्नमेंट ऑफिसर भी खड़े हैं लाइन में, कंसल्टेंट भी खड़े हैं, कोई हाउस वाइफ है और कोई आर्टिस्ट है, ठीक है। सब वहाँ पर खड़े हुए हैं लाइन में, अब किसका इंतजार कर रहे हैं, अपने वोट डालने का, ठीक है। अब आगे स्टोरी में बताते हैं कि आ, वो आपस में बातें करती हैं, जब वोटिंग हो जाती है उसके बाद में वो बातें कर रही हैं। We will see you later Kanta, yes नमस्ते साहब। तो वहाँ पर ही जो जैन साहब होते हैं वो उसको कांता पहचान लेती हैं उनको, और वो जैन साहब उनको बोलते हैं कि अपन बाद में मिलते हैं कांता, तो कांता बोलती है ठीक है साहब। उसके बाद में वो आपस में बातें करती है सुजाता और कांता, तो कांता बताती है सुजाता को कि Gudiya has been running fever and I have to take her to the hospital. कि गुड़िया जो कि कांता की बेटी होती है वो बताती है कि उसके फीवर हो रहा है और उसको गुड़िया को हॉस्पिटल लेके जाना है, but I will have to finish the work at Sahab house. तो बोलती है कि लेकिन मुझे पहले साहब के घर पे काम फिनिश करना होगा and ask for some advance, और मुझे उनसे थोड़ा एडवांस लेना होगा, मुझे पैसे चाहिएंगे हॉस्पिटल के लिए भी, तो मुझे थोड़ा उनसे एडवांस लेना होगा। फिर वो घर आती है, घर आके वो बोलती है, अपने बेटे से बात करती है, कहती है here have some of this you will feel better, कि यहाँ पर मैं तुम्हारे लिए कुछ लेके आई हूँ पीने के लिए, तुम बेटा ये पियो और तुम अच्छा फील करोगे। And when I get back in the evening we will go to the hospital, okay. और जब शाम को मैं घर आऊँगी ना तो अपन हॉस्पिटल दिखाने चलेंगे डॉक्टर को, ठीक है। और ऐसा कहकर वो बाहर निकलती है। जब बाहर निकलती है तो वो क्या देखती है, it's no wonder that Gudiya falls ill often, the basti is never clean. तो वो बाहर भी गंदा दिखाया हुआ है जैसे कि इमेज में, तो वंडर वाली आश्चर्य वाली कोई बात ही नहीं है कि गुड़िया अक्सर बीमार हो जाती है। क्यों? क्योंकि वो एक बस्ती में रहते हैं और बस्ती कभी भी साफ नहीं हो रही होती है उनकी, हमेशा गंदी रहती है, और जहाँ गंदगी होती है, जर्म्स और बैक्टीरियाज होते हैं, उस वजह से बच्चे बीमार हो जाते हैं। फिर दूसरी तरफ सीन दिखा है कि यहाँ पर जो कांता होती है वो अपने जैन साहब के घर पे काम करने जाती है, तो वहाँ उनकी जो मालकिन होती है, जो आ, उनके घर की जो मालकिन होती है वो बोलती है make sure to do this corner properly कि कांता घर के कॉर्नर भी अच्छे से साफ करना, हर चीज देख देख के साफ करना। फिर वो उनको एडवांस का बोलती है तो आ, उनकी जो मा, मालकिन होती है सॉरी वो बोलती है here's your advance Kanta but don't make a habit of it कि आ, मैं तुम्हें एडवांस दे रही हूँ कांता, तुम एडवांस ले लो लेकिन तुम इसको हैबिट मत बना लेना कि हर महीने तुम एडवांस मांगने लग जाओ। तो कांता बोलती है कि नो मैम ऐसा नहीं होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो आप इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब चलिए आगे देखते हैं स्टोरी में क्या होता है। इक्वल राइट टू वोट मतलब एक समान अधिकार है सभी को वोट डालने का। The story above begins with Kanta standing in a line कि ऊपर जो अपन ने स्टोरी पढ़ी थी ना वो किसके साथ शुरू होती है, कांता की कहानी बता रहे हैं, जो कि एक लाइन में खड़ी होती है। किस लिए खड़ी होती है लाइन में? अपना वोट डालने के लिए। Look again at the various people who are standing in line with her. अभी आप दोबारा देखो कि कौन कौन जो लोग हैं वो लाइन में खड़े होते हैं उसके साथ में। Kanta recognise her employer, Kanta अपने मालिक को पहचानती है जो अशोक जैन जी हैं, और उनके साथ छोटे लाल जो हैं उनके नेबर, उसके नेबर उनको भी वो पहचान लेती है। In a democratic country, India जैसा एक डेमोक्रेटिक कंट्री है ना, जिसमें सभी लोगों को एक समान अधिकार दिए हुए हैं। All adult irrespective of what religion they belong to, जितने भी अडल्ट हैं मीन्स जितने भी अडल्ट पर्सन है 18 ईयर से ऊपर जो पर्सन है उनको वोट डालने का अधिकार है, चाहे वो किसी भी religion से बिलोंग करे। How much education they have had, और कितनी उन्होंने एजुकेशन ली हुई है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो कौन सी caste के हैं उसका कोई इफेक्ट नहीं है, और यहाँ तक कि वो रिच हैं या पुअर हैं इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, बट उन सबको क्या है, राइट है उनको अपना वोट डालने का। This as you have already read in class six book, और इसके बारे में आप सिक्स क्लास की बुक में भी ऑलरेडी पढ़ चुके हो। और इस चीज को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं universal adult franchise and is an essential aspect of all democracy. और जो universal adult franchise, universal adult franchise क्या होता है, हर वो सिटीजन जिसकी एज 18 ईयर्स हो चुकी होती है उनको क्या है, राइट टू वोट, अपना वोट डालने का अधिकार उनको हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ होता है। तो हर व्यक्ति जो 18 साल की उम्र का होता है या उससे ज्यादा का होता है तो उसको वोट डालने का अधिकार है। तो ये जो आइडिया है ना यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी का, ये किस पे बेस्ड है, ये बेस्ड है उस आइडिया पे इक्वलिटी के, because it state that every adult in country, क्योंकि ये आइडिया कहता है कि हर अडल्ट पर्सन कंट्री के अंदर, चाहे वो अमीर हो चाहे गरीब हो, चाहे किसी भी कम्युनिटीज का हो, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, ठीक है, उसको क्या है, उसको वोट डालने का अधिकार है। और हर एक पर्सन की वोट की वैल्यू वन होते हैं, मतलब हर पर्सन के वोट की वैल्यू होती है।
अब यहाँ पे बताया है कि Kanta is excited to vote and happy that she is equal to all the all of the other. अब यहाँ पर कहते हैं कि वोटिंग वाले डे कांता बहुत एक्साइटेड होती है क्योंकि वो वोट डालने जा रही है और वो खुश भी होती है कि उसको जैसे और नागरिकों को वोट डालने का अधिकार है वैसे उसको भी वोट डालने का अधिकार है। क्यों खुश होती है? क्योंकि हम पढ़ते हैं बहुत सारी कंट्रीज ऐसी थी जिनमें महिलाओं को वोट डालने का अधिकार नहीं होता है या फिर जो पुअर पर्सन है उनको राइट टू वोट नहीं होता है। लेकिन यहाँ पर कांता की खुशी के पीछे कारण यही था कि उसको सभी के समान वोट डालने का राइट दिया गया था, ठीक है। But as her day goes on, लेकिन जैसे जैसे उसका दिन गुजरता गया, Kanta become less certain about what this equality really means. लेकिन जैसे जैसे टाइम निकलता गया, कांता को वास्तव में एहसास होता है कि ये जो Equality दी गई है उसका मतलब क्या है, मतलब उसके सामने चीजें आती है कि क्या सच्ची में ही मुझे इक्वल राइट्स दिए गए हैं, क्या सच्ची में ही सब समान है, तो उसको ये एहसास होता है। What is it that make Kanta unsure, तो वो Equality को लेकर अनश्योर हो जाती है। क्यों हो जाती है? उसके दिमाग में बहुत सारी चीजें आती हैं। Let's take a look at a day in her life. जब हम आगे उसका डे जो है जैसे स्पेंड होता है तो उसके बारे में करते हैं कि वो पहले काम पे जा वोट डालती है, फिर वो काम करने जाती है, उसके बाद में घर आती है वो। She lives in a slum and has a drain behind her house. वो एक स्लम एरिया में रहती है, झुग्गी झोपड़ी वाले बस्ती टाइप जो एरिया होते हैं वहां वो रहती है और उसके घर जो है उसके पीछे ड्रेनेज सिस्टम है, मतलब नाली जाती है गंदे पानी की, ठीक है, वो है। हर डॉटर is sick, और जो कांता की बेटी है वो बीमार है, but she can not take the day off from work, लेकिन उसको काम पे जाना ही था, वो छुट्टी नहीं कर सकती थी काम से। Because, क्यों नहीं कर सकती? Because she needs to borrow money, क्योंकि उसको किसकी जरूरत थी? मनी बोरो करने की, अपने एम्प्लॉयर से मनी बोरो करने की जरूरत थी ताकि वो अपनी बेटी को कहाँ ले जा सके? डॉक्टर के पास। Her job as a domestic help tires her out. उसका काम भी ऐसा ही था, वो एक डोमेस्ट-, डोमेस्टिक वर्कर की तरह काम करती थी, घर में साफ सफाई का काम करती थी, तो उसको थका देता था दिन भर वो काम। And finally she ends her day by again standing in a long line, और उसके बाद में काम करने के बाद में वो घर आती है, अपनी बेटी को लेकर वो हॉस्पिटल जाती है और वहां पर भी उसको फिर वापस एक लंबी लाइन में खड़ा होना पड़ता है। This line in front of the government hospital, ये लाइन कौन सी लाइन थी? गवर्नमेंट हॉस्पिटल में एक लंबी लाइन लगी होती है, उसमें वो खड़ी होती है। Is unlike to one in the morning because most of the people standing in it are poor. जैसे कि सुबह वो, अ, लाइन में लगी थी, वैसे ही शाम को भी वो लाइन में खड़ी होती है, लेकिन अभी जितने भी लोग थे इस लाइन में वो सब क्या थे? पुअर पर्सन्स थे।
अभी जब वो लाइन में खड़ी होती है तो उसके माइंड में बहुत सारी चीज़ें चलती रहती है। जैसे जस्ट फ्यू मोर मिनट्स बेटा, उसकी बेटी परेशान होती है तो अपनी बेटी को बोलती है, बेटा थोड़ी देर और रुक जाओ। जैन मैडम एंड जैन साहब में स्टैंड इन लाइन टू वोट कि सुबह जब लाइन लगी हुई थी वोट की तो वो जैन साहब और जैन मैडम दोनों लाइन में खड़े थे but they never had to do it when their children are sick लेकिन वो ऐसा इस वाली हॉस्पिटल वाली लाइन में उनको ऐसा नहीं लगना पड़ता जब उनके बच्चे बीमार होते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास में आ, अच्छे आ, उनकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी होती है इसलिए उनको ये प्रॉब्लम फेस नहीं करनी होती है। ठीक है? अब अपन आगे देखते हैं कि कांता के माइंड में क्या चल रहा होता है। कांता के माइंड में है कि अगर स्लम एरिया में नहीं रहती, मेरे पास मनी ज़्यादा होती तो मैं भी मेरी बच्ची को मैं काम से छुट्टी कर लेती और मैं दिन में शाम की बजाय मैं दिन में ही उसको हॉस्पिटल लेके जाती। तो बाहर बहुत सारी चीज़ें उसके माइंड में आती है। अब आगे बता रहे हैं अदर काइंड ऑफ़ Equality की बात करते हैं। Kanta is one of many people who live in democratic India. अभी बहुत सारे जो हमारी कंट्री डेमोक्रेटिक कंट्री उसमें बहुत सारे लोग हैं जो कांता की तरह रहते हैं तो उनमें से कांता एक है। उनमें से किसी एक पर्सन की स्टोरी बता रहे हैं कि कांता जैसा कोई इंसान है। And who have the right to vote but whose daily living and working condition are far from equal. और जितने भी लोग हैं उनके पास में क्या है, राइट टू वोट तो है, वोट देने का अधिकार तो है, but whose daily living and working condition are far from equal. लेकिन उनकी डेली लिविंग जो है, डेली लाइफ स्पेंड जो कैसे करते हैं, उनके काम करने की कंडीशंस कैसी है, वो बहुत ज़्यादा अलग है, वो इक्वल नहीं है, उनमें समानता नहीं है। फार फ्रॉम इक्वल मतलब उनमें समानता नहीं है। Apart from being poor, being होने के अलावा people in India experience inequality in different ways. एक गरीब होने से ही वो इनइक्वलिटी नहीं हो जाती, और भी बहुत सारे तरीके हैं जिनसे इंडिया के लोगों के साथ में असमानता देखने को मिलती है। Let us see what this mean by reading the two stories given below. अब अपन नीचे दो स्टोरीज के बारे में स्टडी करेंगे। Each of these is based on real incident in people's life and reflect the different kinds of inequalities that exist in India. इनमें से एक जो स्टोरी है वो रियल इंसिडेंट है, जो लोग रहते हैं ना उसके लाइफ के रियल इंसिडेंट पे है, और दूसरा ये आगे बता रहे हैं कि रिफ्लेक्ट करती है जो डिफरेंट काइंड ऑफ Equality है जो इंडिया में पाई जाती है, उसको वो क्लियर उसका हमें एग्जाम्पल दिया है, उसके बारे में बताएँ। One of the more common form of inequality in India is the caste system. और एक कॉमन जो इनइक्वलिटी असमानता इंडिया में देखने को मिलती है वो है caste सिस्टम। caste के अकॉर्डिंग लोगों के साथ में बहुत ज्यादा भेदभाव किया जाता है, उनमें समानता नहीं है। If you live in rural India, your caste identity is something that you probably learn और एक्सपीरियंस इन वेरी यंग। अगर आप रूरल एरिया में रहते हैं, ग्रामीण एरिया में रहते हैं, गाँव एरिया में रहते हैं, तो caste आइडेंटिटी मतलब जाति के अकॉर्डिंग लोगों को पहचानना, बहुत बार एक्सपीरियंस किया जाता है और आप यंग में एज में ही देखा होगा, बहुत छोटी एज में ही समझ में आ जाता है बच्चों को कि वो किस जाति के हैं, मतलब गाँव में ऐसा माहौल मिल जाता है। लेकिन अगर आप अर्बन एरिया में रहते हो, some of you might think that people no longer believe in caste, तो आप देखोगे कि लोग caste वगैरह में बिलीव नहीं करते हैं, ठीक है। अब आगे जैसे कि बताया है, but just look at these matrimonial show from a leading English newspaper and you will see how important the issue of caste continues. अब अगर आप देखोगे एक मैट्रिमोनियल जो न्यूज़पेपर है उसकी कटिंग दिखाई है यहाँ पर, उसमें ऐड दिया होता है, तो उसमें कुछ बताया हुआ है caste को लेकर कि कितना इम्पोर्टेंट इशू होता है caste को लेकर, और लोगों का जो माइंड है, एजुकेशन जो होती है अर्बन, उनमें तो मतलब अर्बन एरिया होती है, वो एजुकेटेड एरिया होते हैं इंडिया के अंदर, तो फिर भी लोगों के माइंड में caste को लेकर तो बातें होती ही हैं। Now let us read the story about the experience of a Dalit child attending school. अब अपन स्टार्ट करते हैं स्टोरी, ठीक है, किसके बारे में, एक दलित बच्चे की कहानी बताते हैं जो स्कूल जाता है। You have already read about Dalit in the class six book. Dalit के बारे में आपने क्लास सिक्स की बुक में पढ़ा होगा कि दलित कौन होते हैं। दलित का मतलब यहाँ पे बताया है कि लोअर caste के जो पर्सन होते हैं, ठीक है, उनको एड्रेस करने के लिए दलित वर्ड यूज किया जाता है कि दलित का मीन्स वो बताते हैं यहाँ पर ब्रोकन, ठीक है। And by using this word lower caste are pointing to how they were, और वो ये कहना चाहते हैं कि वो किस तरह से हैं। And continue to be seriously discriminated against. Om Prakash Valmiki is a famous Dalit writer. और हम आगे अपना चैप्टर कंटिन्यू करते हैं। ओम प्रकाश वाल्मीकि की जो एक फेमस राइटर होते हैं, ठीक है, और दलित राइटर उन्होंने यूज किया है क्योंकि लोग उनको कमजोर समझते हैं, ठीक है, नीची caste का समझते हैं, बट उनमें से एक राइटर है ओम प्रकाश वाल्मीकि। उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी थी जिसका नाम था झूठन। वो लिखते हैं, उन्होंने क्या लिखा इसमें, उन्होंने लिखा है I had to sit away from the others in the class, कि वो स्कूल में पढ़ने जाते हैं वहाँ पर उनको क्लास में सबसे अलग बिठाया जाता है, and that too on the floor, और फर्श पे भी उनको अलग ही बिठा दिया जाता है। The mat run out before reaching the spot I sat on. जो मैट होता है नीचे बैठने का वो भी जहाँ वो बैठते हैं उससे दूर ही होता है। Sometimes I would have to sit away behind everyone, कभी कभी तो मुझे सबसे पीछे लास्ट में बिठा दिया जाता है। राइट नियर द डोर, कभी दरवाजे के पास बिठा दिया जाता है। Sometimes they would beat me without any reason, कभी कभी तो मुझे बिना बात, बिना किसी रीजन के मुझे मारा जाता है। When he was in class fourth, जब वो क्लास फोर्थ में थे, the headmaster asked Om Prakash, तो हेडमास्टर ओम प्रकाश से कहते हैं to sweep the school and the playground, कि तुम्हें पूरी स्कूल को और पूरे प्लेग्राउंड को सफाई करनी है। तो ही राइट्स, आगे ओम प्रकाश जी लिखते हैं, the playground was way larger than my small physique could handle and in cleaning it. कि जो प्लेग्राउंड था वो बहुत बड़ा था, मेरी जो फिजिक थी, मेरे जो साइज थी, मेरी जो एज थी, तो मैं इतने बड़े ग्राउंड की सफाई नहीं कर सकता था, ठीक है, लेकिन मुझे वो काम दे दिया गया था सफाई करने का। My back began to ache, और इतना सारा काम दिया है तो मेरी तो कमर ही दर्द करने लग गई थी। My face was covered with dust, मेरा पूरा फेस डस्ट से भर गया था। Dust had gone inside my mouth, और जब ग्राउंड की सफाई कर रहा था तो डस्ट मेरे मुंह में चली गई थी। The other children in my class were studying, और जो बाकी बच्चे थे मेरी क्लास के वो सब क्या कर रहे थे, वो तो अपनी अपनी पढ़ाई कर रहे थे। एंड I was sweeping, और मैं क्या कर रहा था, मैं सफाई कर रहा था, और बाकी बच्चे, सॉरी बाकी बच्चे पढ़ाई कर रहे थे और मैं सफाई कर रहा था। Headmaster was sitting in his room and watching me, और जो हेडमास्टर साहब थे वो क्या कर रहे थे, अपने रूम में आराम से बैठे हुए थे और वहां बैठे बैठे मुझे देख रहे थे। I am not even allowed to get a drink of water, even यहाँ तक कि मुझे एक ग्लास पानी पीने की परमिशन भी नहीं थी। मैं थोड़ा बहुत पानी पी लूँ अपनी प्यास बुझाने के लिए, मुझे वो भी परमिशन नहीं थी। I swept the whole day, मैं पूरे दिन, अ, सफाई करता रहा। From the doors and windows, दरवाजे, खिड़कियां और स्कूल के रूम्स, ठीक है। The eyes of the teachers and the boys saw this spectacles, जितने भी टीचर्स और बॉयज थे वो सब ये दृश्य देख रहे थे, वो सब मुझे देख रहे थे। Om Prakash was made to sweep the school and the playground for the next couple of days. अब ओम प्रकाश जो था वो अगले कुछ दिनों तक, कपल ऑफ डेज मतलब बहुत दिनों तक, वो बहुत दिनों तक स्कूल और प्लेग्राउंड साफ करते रहते हैं, ठीक है। Only come to an end when his father who happen to be passing by, और इस चीज का एंड कब होता है, ये पूरा, अ, जो इंसिडेंट है वो चलता रहता है, मतलब ओम प्रकाश रोज स्कूल आता है और उसको वही काम दे दिया जाता है। लेकिन एक दिन ओम प्रकाश के फादर वहां से गुजर रहे थे, उन्होंने देखा अपने बेटे को सफाई करते हुए। He confronted to the teachers, और वो उसके बाद में वो टीचर्स के पास जाते हैं और उनको कहते हैं कि, अ, अ, sorry, then walking away from the school holding Om Prakash hand, और वो स्कूल में जाते हैं, ओम प्रकाश का हाथ पकड़ते हैं और वो टीचर्स के पास जाते हैं और उनको कहते हैं, जोर से बोलकर कहते हैं उनको, यू आर अ टीचर, कि तुम एक टीचर हो, so I am leaving now, ठीक है, तुम एक टीचर हो, तुम ऐसा काम कर रहे हो, अभी तो मैं जा रहा हूँ, बट रिमेम्बर, लेकिन टीचर जी हमेशा याद रखना, दिस मच मास्टर, कि आप लोग मास्टर हो, पढ़ाने वाले हो, विल स्टडी राइट हियर, तुम सही और गलत यहाँ पढ़ाते हो इन दिस स्कूल के अंदर, और आप खुद ही गलत कर रहे हो। And not just him but there will be more coming after him, कि अभी तो ये जा रहा है लेकिन इसके जैसे और भी आएंगे, ये अकेला बच्चा नहीं है दलित जो यहाँ स्कूल में पढ़ रहा है, बाकी और बच्चे भी आपके स्कूल में पढ़ने आएंगे, तो आपको बच्चों के साथ में गलत नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर अपन को नीचे दो स्टोरीज बताई गई है, उसमें से अपन ने एक स्टोरी पढ़ी है, ठीक है। तो रिमेनिंग चैप्टर हम Part 2 में स्टडी करेंगे। If you like my video then like, share and subscribe. Stay connected with me, keep learning. Thanks for watching, bye.